हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसा सेक्टर दोस्तों जिसका परफॉर्मेंस हम लोग को बहुत ही शानदार देखने को मिल रहा है। अभी ये शानदार किस हिसाब से हम लोग बात करें, स्टॉक भाग रहे हैं इसीलिए। देखिए स्टॉक भागने के पीछे की भी कोई वजह होती है। सो जो वजह सामने आ रही है उसी के चलते ये सेक्टर हम लोग को भागते हुए देखने को मिल रहा है। पर ये सेक्टर की अगर मैं बात करूँ ना, तो जैसे मतलब मैं नाम आपके सामने रख दूंगा तो यहीं पे बहुत सारे लोग वीडियो क्लोज करेंगे, जो कि बहुत बड़ी गलती हो जाती है। क्यों? क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया है कि कोई सेक्टर अगर आपको अच्छा नहीं लगता है बट इनडायरेक्टली वो और भी सेक्टर्स को साथ लेकर चलता है। सो हम लोग जो इनडायरेक्टली जो दूसरे सेक्टर्स है जो कि इन्हीं सेक्टर के चलते अच्छा बिजनेस करते हैं, हम उनके ऊपर फोकस रखते हैं। ठीक है, तो अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कौन से सेक्टर की बात हो रही है। तो दोस्तों निफ्टी रियल्टी, real estate की बात करें, आज के दिन आप देख सकते हो चार सवा चार परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। कुछ इतना खास परफॉर्मेंस नहीं होता है real estate, आपको पता ही है, बहुत कर्जा लेकर काम करना पड़ता है, प्लस मटेरियल के कॉस्ट, कमोडिटी मार्केट के दाम ऊपर नीचे होते हैं, तो इनके जो मार्जिन्स होते हैं वो बहुत ही लो हम लोग को देखने को मिल जाते हैं, राइट। सो इसी चीज़ के चलते अगर हम लोग बात करें तो real estate में थोड़ा अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। अभी इसके पीछे बहुत सारे पॉजिटिव रिपोर्ट्स बनते हुए देखने को मिल रहे हैं। प्लस अभी हम लोगों ने हाल ही में ये देखा था कि कैसे कोविड वापस ख़त्म होने के बाद अभी वापस सारी चीज़ें नॉर्मल होते हुए देखने को मिल रही है, तो वापस real estate की डिमांड बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। वर्क फ्रॉम होम बढ़ते, बढ़ने के चलते लोगों को एक्स्ट्रा बड़े साइज़ के घरों की रिक्वायरमेंट रहती है, तो इसके चलते real estate की डिमांड बढ़ रही है। एंड अभी तो आप सभी लोगों को पता ही है कि आरबीआई ने जो रेट लगातार वो बढ़ा रहे थे उसको रोक दिया, तो इसके चलते लोन अभी हम लोग कह सकते हैं कि जिस रेट पे मिल रहा है वो उसके ऊपर शायद से नहीं जाएगा, एक अनुमान है करके, तो इसका भी फ़ायदा real estate को मिलेगा। तो इसी चीज़ के चलते real estate कंपनीज में हम लोग को ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। एंड उसी के साथ साथ कुछ कंपनीज के जो ट्रेलर आए हैं क्वार्टर फोर के, वो अफलातून आए हैं। एंड इसी चीज़ के चलते जैसे कि हम लोगों ने टाटा मोटर में बात देखी कि उनके नंबर्स अच्छे आए, ट्रेलर अच्छा आया, तो जो रेटिंग एजेंसीज थी उन्होंने उनके टारगेट्स ऊपर कर दिए एंड जो, अ, रिकमेंडेशंस थे वो न्यूट्रल से उन्होंने बाय कर दिए। तो यही चीज़ हम लोग को सेम real estate कंपनीज में भी आज देखने को मिली है। अभी जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि हम लोग real estate को फोकस नहीं करेंगे, हम लोग इसके चलते जो इनडायरेक्टली जो दूसरा सेक्टर चलता है उसके ऊपर हम लोग फोकस करेंगे। कौन से कौन से स्टॉक्स की बात करेंगे थोड़ी देर बाद आएंगे, बट एक फॉर्मेलिटी कर लेते हैं। real estate में देखिए आज गोदरेज प्रॉपर्टीज आठ साढ़े आठ परसेंट भागा है। देखिए मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ real estate में तीन ही कंपनियां मुझे अच्छी लगती है, एक है गोदरेज प्रॉपर्टीज, एक है ओबेरॉय रियल्टी एंड तीसरा है लोधा बिल्डर्स। आप चाहो तो इन्हीं को स्टडी करना, ये मैंने मेरे साइड से बोल दिया है, राइट। ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है। अगेन कहना चाहूँगा, वैसे तो ये बहुत ही थकेला सेक्टर है, ज़्यादा कुछ चलता नहीं है, बट फिर भी अगर किसी को स्टडी करना ही है तो मुझे लगता है ये तीन ऑप्शन बेटर ऑप्शन रहेंगे। आज के दिन आप देख सकते हैं गोदरेज प्रॉपर्टी अच्छा भागा, उसी के साथ साथ डीएलएफ अच्छा भागा, ये हम लोग को दिल्ली साइड में देखने को मिल जाएंगे साढ़े पाँच परसेंट की तेज़ी। प्रेस्टीज की अगर हम लोग बात करें छः से सात परसेंट के आसपास की तेज़ी। ब्रिगेड एंटरप्राइज की बात करें, सब कुछ हम लोग को साउथ इंडिया की अगर हम लोग बात करें, राइट, वहाँ पे जो स्टेट है इनमें उनका ज़बरदस्त प्रेजेंस देखने को मिल जाता है। शोभा लिमिटेड की बात करें तीन तीन परसेंट की तेज़ी। मैक्रोटेक डेवलपर्स की बात करें, राइट, ये भी हम लोग को अभी धीमे धीमे करके बेंगलुरु में एंटर करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। पहले ये सबसे ज़्यादा मुंबई सिटीज़ में हम लोग को देखने को मिल जाते थे, देन पुणे में इन्होंने एंट्री कर लिया, देन थाने में एंट्री कर लिया, अभी वो बेंगलुरु में भी एंट्री करने की कोशिश यहाँ पे कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता है वहाँ पे IT hub है, बड़े बड़े हम लोग को एम देखने को मिल जाते हैं, तो बड़े पैकेज के आ, मतलब जॉब्स वहाँ पे ऑफर होते हैं, तो हम कह सकते हैं ना लाइफस्टाइल लोगों की बढ़ती है वहाँ पे, पर कैपिटा इनकम बढ़ता है, तो वहाँ पे अगर लग्जरी हाउस अपार्टमेंट्स का जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो ऑटोमेटिकली ये कंपनियाँ क्या करेंगी, वो हायर लेवल के प्रीमियम क्वालिटी के हाउस ऑफर करेगी, तो अच्छा खासा बिजनेस इनका हो सकता है। सो मैक्रोटेक डेवलपर्स के भी हाल ही के जो क्यू फोर के नंबर्स आपने देखे होंगे, ट्रेलर की मैं बात कर रहा हूँ, ओरिजिनल रिजल्ट तो बाद में आएंगे, तो वो भी शानदार था, अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली। अभी गोदरेज प्रॉपर्टीज़ की मैंने बात की तो गोदरेज प्रॉपर्टीज़ में खास इतनी तेज़ी क्यों है आज के दिन, तो इनका भी ट्रेलर लॉन्च यहाँ पे हुआ एंड जहाँ पे आप देख सकते हो उन्होंने बेस्ट एवर क्वार्टर सेल्स का रिकॉर्ड दर्ज कर दिया। इतना ज़बरदस्त बुकिंग्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं एंड बुकिंग्स होंगी क्यों ना, लोगों की आमदनी बढ़ रही है। अभी आप बोलोगे ये कौन से हिसाब से आप बोल रहे हो सर आमदनी बढ़ रही है, आप कम सरकार का अभी का डेटा देखिए डायरेक्ट टैक्स का कितना है, सरकार ने जो सोचा नहीं था उससे कई गुना lakh crore income tax direct tax हम लोग को जमा होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। ये इंडिकेशन देता है कि सबसे ज़्यादा जब भी टैक्स कलेक्ट होता है ना दोस्तों, तो real estate में ही लोग क्या करते हैं, पैसा लगाते हैं। क्यों? दो फायदे होते हैं, आइदर आपके खुद के रहने के लिए भी या फिर आप इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए भी real estate ऑप्शन तो रहता ही रहता है। हाँ, बट हम ये कह सकते हैं कि इसके लिए पैसे ज़्यादा लगते हैं, बट जब टैक्स इतना कलेक्शन ज़बरदस्त हो रहा है सॉलिड तरीके से एंड लग्जरी चीज़ों की डिमांड यहाँ पे बढ़ रही है, तो इसके चलते real estate में भी हम लोग को अच्छा खासा डिमांड देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो जैसे मैंने कहा कि वीडियो की शुरुआत में ही कि real estate में अच्छा परफॉर्मेंस है एंड इसी चीज़ के चलते अभी मोतीलाल ओसवाल की बात करें तो उन्होंने भी गोदरेज प्रॉपर्टी का जो टारगेट है वो 1575 यहाँ पे कर दिया है। हालांकि किसी भी कहने के चलते आपने ब्लाइंडली जाके खरीदना नहीं होता कि अरे बारह सौ का है अभी पंद्रह सौ का टारगेट की बात कर रहे हैं, ज़रूरी नहीं है। अगर कल कुछ अगर उन्नीस बीस हुआ तो ये अपने टारगेट को रिवाइज भी कर सकते हैं, क्योंकि सिचुएशन के हिसाब से खेलना पड़ता है ना। बट ओवरऑल सिनेरियो क्या बन रहा है कि real estate में एक अच्छा डिमांड हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ये क्लियर कट चीज़ें समझ में आ रही है। और एक बीच में मैंने एक डिटेल वीडियो भी बनाया था, कौन सा रियल, real estate को ना जो लोन भी है वो कंपैरेटिवली प्री कोविड लेवल का जो लोन था ना उस हिसाब से जो बेसिस पॉइंट है ना डेढ़ वन फिफ्टी मतलब डेढ़ परसेंट के आसपास उनको बेनिफिट मिल रहा है, थोड़ा सस्ते दाम में लोन मिल रहा है। तो इसलिए बहुत सारे real estate कंपनियां लोन लेती जा रही है और धनाधन प्रॉपर्टीज़ खड़ी करती जा रही है। सो अभी तक तो हम लोग यहाँ पे real estate की ही माला जप रहे थे, बट जैसे मैंने कहा हम लोग real estate को ज़्यादा फोकस में नहीं रखते। हम क्या करेंगे इसके चलते इनडायरेक्टली जो बाकी सेक्टर है वो ग्रो करते हैं यहाँ पे, उसके ऊपर हम लोग जाएंगे। जैसे कि अगर मैं बात करूँ बिल्डिंग मटेरियल्स, राइट, सो इसकी मैं यहाँ पे बात करने जा रहा था दोस्तों। जैसे मैंने आपको कहा कि बहुत सारे लोग बोलेंगे सर real estate में इंटरेस्ट नहीं है, चलेगा कोई बात नहीं, आप वैसे भी सही ही हो टेक्निकली, क्योंकि इतना ज़्यादा पैसा बनता नहीं है। बट बिल्डिंग मटेरियल की अगर हम बात करें, यहाँ पे आपको ढेरों सारे मल्टीबैगर स्टॉक्स मिलेंगे। ऐसे कितने स्टॉक्स हैं जिन्होंने पिछले चार पाँच साल में कई गुना अच्छे रिटर्न्स दिए हैं, तो इनमें हमारा फोकस होना चाहिए, जो कि बहुत सारे लोग मिस करते हैं। real estate के ऊपर रिपोर्ट आते हैं, देखते ही नहीं है। अरे ऐसा नहीं करना है, आपने चेक करना है कि आपकी कंपनी के ऊपर उसका इंपैक्ट कैसे पड़ेगा, राइट। अभी कल के दिन भी मैंने एक वीडियो बनाया था अदानी विलमार से रिलेटेड, जो ला नीनो की अगर हम लोग बात करेगा करेंगे तो आप सभी लोगों को याद आया होगा कि कैसे हम लोगों ने वहाँ से लेकर एग्रीकल्चर सेक्टर के बारे में जानने की कोशिश की। तो ये पॉइंट आप लोगों को पता होना चाहिए। अभी real estate की बात करें, मान लीजिए एक बिल्डिंग है, ठीक है, इसमें देखा गया तो सौ अपार्टमेंट्स है, अभी ये पूरा बिक गया, राइट, ज़बरदस्त डिमांड देखने को मिल रहा है। तो मैं क्या करूँगा, एक और बिल्डिंग खड़ी करने की कोशिश करूँगा कि नहीं? और जब भी जब भी मैं बिल्डिंग खड़ी करूँगा तो मुझे ये सारे बिल्डिंग मटेरियल्स की ज़रूरत लगेगी। बिल्डिंग खड़ा करना मतलब सिर्फ सीमेंट एंड स्टील का काम नहीं होता है, बहुत सारी चीज़ें, उसमें टाइल्स आ गए, कलरिंग आ गया, प्लम्बिंग आ गया, पाइप्स आ गए, होम डेकोरेशंस आ गए, बहुत सारी चीज़ें होती है दोस्तों, राइट। तो इसलिए कहना चाहूँगा कि real estate को अगर आप इग्नोर करते हो चल जाएगा, बट बिल्डिंग मटेरियल वाली कंपनीज को आपने इग्नोर करना नहीं चाहिए, ऐसा पर्सनल मुझे लगता है। अभी इस चीज़ के चलते कौन से स्टॉक्स को आपने स्टडी करना चाहिए वो मैं आपके सामने रखूँगा। दो बार बोल चुका बट तीसरी बार रिपीट कर रहा हूँ, कोई रिकमेंडेशन नहीं, बट लॉजिक के साथ बताना चाहूँगा। जैसे कि होम डेकोर वाली कंपनीज, राइट, उनका बिजनेस अच्छा हो सकता है। तो हिंडवेयर होम आज के दिन आप देख सकते हो पाँच छः परसेंट के आसपास भागते हुए देखने को मिला। एक स्मॉल कैप कैटेगरी वाली कंपनी है, अल्टीमेट रिस्की कंपनी, आपका पैसा डूब भी सकता है, मैं ओपनली कह रहा हूँ, राइट। इसका अर्थ ये नहीं कि कोई भी वाहियात कंपनी आपके सामने रख रहा हूँ, नहीं, इंटरेस्टिंग कंपनी है। अ, देखा गया तो, अ, अभी तो इसका नाम प्रॉपर हो गया हिंडवेयर होम करके, पहले सोमानी होम इनोवेशन लिमिटेड हुआ करता था एंड इसके अंडर ही हिंडवेयर ब्रांड हुआ करता था, तो बाद में ये सब कुछ अलग से होते हुए देखने को मिला। अभी अच्छी बात है कि हिंडवेयर करके अलग से ही ब्रांड देखने को मिल रहा है। इंटरेस्टेड हो तो चाहो तो इसको थोड़ा बहुत स्टडी कर सकते हो। प्रीति इंटरनेशनल, अफलातून कंपनी, यहाँ पे तो मतलब मैं आपको सीधा कहना चाहूँगा कि यहाँ पर भी आपका पैसा जीरो हो सकता है। मतलब केवल 175 करोड़ का मार्केट कैप है इसका, बहुत छोटी, बहुत छोटी, बहुत छोटी, कोई ऑपरेटर इसको ईजिली ऑपरेट कर सकता है। थोड़ा सा बड़ा पैसा लगा दिया स्टॉक अपर सर्किट में, किसी ने बड़ा पैसा निकाल दिया स्टॉक लोअर सर्किट, सर्किट के ऊपर सर्किट, ऊपर भी नीचे भी, इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिल सकती है। बट प्रीति इंटरनेशनल का बिजनेस क्या है मैंने आपको बता दिया था कि होम में ही जो डेकोरेशंस वाली जो चीज़ें होती है, जो घर बनाने के लिए जो चीज़ें आप लोगों को लगती है अलग अलग, अगर हम लोग डेकोरेशंस की बात करें वो थोड़े से प्रीमियम क्वालिटी की भी चीज़ें यहाँ पे मिलती है, उसमें ये कंपनी काम करती है, राइट। पहले बीच में वीडियो बनाया था तभी भी डेढ़ सौ का था, उसके बाद सडनली वन सेवेंटी गया, फिर वापस डेढ़ सौ आ गया। तो इस प्रकार की आराम से सीसो वाली चीज़ें देखने को मिल जाती है। ये कंपनी ईजिली पचास साठ सत्तर परसेंट भी गिर सकती है, रिस्की है बट इसका अर्थ ये नहीं कि खराब है करके। तो फिलहाल ये real estate वाला जो दौर चल रहा है उसमें ये कंपनी अच्छा कर सकती है, चाहो तो स्टडी कर सकते हो। बच्चों जैसी बातें नहीं करनी कि डेढ़ सौ रुपये का ट्राई कर लेते, प्राइस देखकर डिसीजन नहीं लेना होता है दोस्तों, मल्टीपल टाइम्स मैं आप लोगों को सिखा चुका हूँ। देन एशियन पेंट जैसी कंपनी, बर्जर पेंट जैसी कंपनी, पेंट इंडस्ट्री, उनके लिए भी अच्छी बात होती है, जितने नए घर बनेंगे उतने अच्छा खासा पेंटिंग चलता रहता है, मैक्सिमम इनके रिपीटेड ऑर्डर्स आते रहते हैं। एशियन पेंट का बिजनेस भी बहुत अच्छा है। सो, देखा गया तो ऐसी कोई बात नहीं कि चलो दूसरा पेंट ट्राई कर लेते हैं करके। सो, अभी तक तो इनका फीडबैक तो भी बहुत अच्छा रहा है। तो एज सच अगर हम लोग बात करें तो इन कंपनीज को भी फायदा होगा। जैसे मैंने कहा कि आप चाहो तो बर्जर पेंट को भी स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। देन अगर हम लोग बात करेंगे तो एस्ट्रल लिमिटेड, राइट, या फिर प्रिंस पाइप जैसी कंपनी पाइपिंग इंडस्ट्री में काम कर रही है, इनका भी हम लोगों का बिजनेस अच्छा खासा होते हुए देखने को मिलेगा। जितने real estate के प्रोजेक्ट बनते जाएंगे उतना इनको फायदा होगा और सस्ते दाम पे लोन मिल रहा है real estate वालों को तो वो उसका फायदा उठाएंगे एंड डिमांड भी बढ़ रहा है, तो ऐसा मौका कहाँ पे मिलेगा। प्लस ऊपर से आरबीआई ने रेट भी रुका, रुका दिए, फिलहाल के लिए रुका दिए। हम लोग इसको अर्ली सेलिब्रेट नहीं करना चाहिए बिकॉज आने वाले समय में अगर देखा गया तो सिचुएशन अगर गड़बड़ा गई तो शायद से उनको वापस रिवर्स गियर में भी गाड़ी लेके जानी पड़ सकती है। ऐसा कुछ शक्तिकांत दास जी ने ही अपने एमपीसी की बैठक की जो कमेंट्री रहती थी वहाँ पे बोला था। तो आप चाहो तो इन कंपनीज को भी स्टडी कर सकते हो, ये बार बार इनके नाम आते रहते हैं क्योंकि ये अपने सेक्टर में लीडर है। एंड प्रिंस पाइप की बात करें, एस्ट्रल की बात करें, ठीक है, तो ये तो मतलब देखा गया तो पाइपिंग में एस्ट्रल लीडर देखने को मिल रहा है एंड ऊपर से मिड कैप भी है, तो रिस्क तो रहेगा। ये मत सोचना कि बिंदास हम लोग जाएंगे करके ब्लू चिप कंपनी नहीं, रिस्की कंपनी है बॉस, कोई गारंटी नहीं इन सभी चीज़ों की। मैं बार बार आप लोगों को कह रहा हूँ, बट येस अभी तक तीन बोनस ये कंपनी दे चुकी है एंड बोनस के चलते नहीं जाना है, बट ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छा है। प्रिंस पाइप का भी परफॉर्मेंस आप देख सकते हो, नंबर फोर पे पाइपिंग इंडस्ट्री में कंपनी देखने को मिल जाती है। सो ओवरऑल सिनेरियो आपको समझ में आ गया कि real estate से रिलेटेड जब भी रिपोर्ट आती है दोस्तों उसको गहराई से समझो, उसको पढ़ो, राइट। हमें real estate में डायरेक्टली निवेश नहीं करना है, सही बात है, चल जाएगा, बट बिल्डिंग मटेरियल वाली जो कंपनीज है, राइट, जो real estate से रिलेटेड उनका जो धंधा चलता है उनके ऊपर हम लोगों ने फोकस रखना चाहिए। तो आप इन कंपनीज को क्या कर सकते हो, जरूर कंसिडर कर सकते हो, चाहो तो स्टडी कर सकते हो। एंड ऐसे बहुत सारे कंपनीज है दोस्तों, ये तो मैंने चंद एग्जाम्पल आपको दिए क्योंकि एक वीडियो में मैं कितने सारे स्टॉक्स कवर करूंगा। सो आपको लॉजिक मैंने पेश किया है, उसके बाद आप मैजिक अपना खुद का भी यहाँ पे लगा सकते हो। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, कुछ चीज़ें सीखने को मिली होगी, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट्स में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे ताकि आप शेयर मार्केट को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our studio, तब तक के लिए बाय बाय।